सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सतगुरु माता जी का लख लख शुक्राना करते हैं जिनकी कृपा से हमें ये जीवन का भरपूर आनंद मिल रहा है। सतगुरु माता जी की अपार कृपा से दासी आप जी के चरणों में ये विचार रखने जा रही है। इन विचारों द्वारा हमें यही समझाया गया है कि जो जीव है ये ईश्वर का ही अंश है। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। भाव यही है कि जीव ईश्वर का ही अंश है, परम चेतन अमल सहज अवस्था वाला और सुख की राशि है। जब तक जीव परमात्मा को पहचान नहीं लेता वह जन्म मरण के बंधन से मुक्त नहीं हो सकता। मनुष्य शरीर प्लस आत्मा दोनों को मिलाकर बना है। जिस प्रकार शरीर पांच तत्वों से है, उसी प्रकार ये जो जीवात्मा है ये मन, चित्त, बुद्धि और संस्कार में होती है। इसलिए जीवात्मा में ही विचार करने की, निर्णय करने की शक्ति होती है, उसी के अनुसार ही संस्कार बनते हैं। मैं मूल रूप से शरीर नहीं आत्मा हूँ। दूसरे शब्दों में अगर कहा जाए तो आत्मा और परमात्मा में इतना भेद है कि आत्मा इस पंच तत्व के भौतिक शरीर में है और परमात्मा सारे ब्रह्मांड में समाया हुआ है। sampuran avtar vani में शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज ने शब्द नंबर दो में हमें समझाया है, हर जर्रे विच सूरत तेरी, हर पत्ते ते तेरा नां, इधर उधर चार चुफेरे तेरी सूरत तकदा हाँ। ये जो परम पिता परमात्मा है ये हर जर्रे में है, हर सूरत में है, हर पत्ते में है। जिधर भी देखता हूँ उधर तू ही तू है, हर शय में जलवा तेरा हूँ बहू है। कोई भी जगह ऐसी नहीं है जो इस परम पिता परमात्मा से अलग हो। ये परम पिता परमात्मा सारे ब्रह्मांड में समाया हुआ है। अगर हम चाहें कि हम एक सुई को भी इस परमात्मा से अलग रख ले, हम उसे भी अलग नहीं रख सकते, क्योंकि परमात्मा हर जगह है, हाजिर हजूर है। लेकिन कहते हैं जब तक मन में अहंकार होता है तब तक निरंकार का वास नहीं हो सकता। जब अहंकार निकल जाता है तो निरंकार का वास हो जाता है। जहाँ पर मैं होती है वहाँ पर तू नहीं हो सकता, और जहाँ तू आ जाती है वहाँ फिर मैं का कोई काम नहीं होता। मैं अहंकार को कहा है। इसी तरह एक कहानी याद आ रही है महात्मा गौतम गौतम बुद्ध जी की।
महात्मा गौतम बुद्ध जी कहीं जा रहे थे तो उस समय बौद्ध धर्म अपनी पराकाष्ठा पर था। धार्मिक रूढ़िवादिता और कर्मकांड का पर्दाफाश हो रहा था। महात्मा गौतम बुद्ध एक बस्ती से गुजर रहे थे। लोगों ने रोका और उनसे कुछ क्वेश्चन किए। बौद्ध धर्म के बारे में भी अनगरल बातें करने लगे। समाज में भ्रष्टाचार फैला रहा है, भिक्षु भिक्षुणियों का समाज बना रहा है, यानी लोगों की समझ में जो भी आया अनाप शनाप कहते रहे। महात्मा गौतम बुद्ध को गालियां देते रहे और महात्मा गौतम बुद्ध खड़े खड़े सुनते रहे। जब लोग शांत हो गए तो महात्मा गौतम बुद्ध ने बड़े विनम्र शब्दों में कहा, यदि आप अपनी बात कह चुके हों तो मैं आगे बढ़ूं, मुझे आगे गांव में जाना है। आप एक बहुत गलत आदमी को गाली दे रहे थे, यहाँ सुनने वाला कोई नहीं, यहाँ वह केंद्र बिंदु ही नहीं है जिसको चोट पहुँचती है। यहाँ मैं अहंकार है ही नहीं तो चोट किसे पहुँचेगी, सुनेगा कौन। इसका मतलब यही है कि गौ-, महात्मा गौतम बुद्ध अहंकार से शून्य होकर समाज को समर्पित हो चुके थे। sampuran avtar vani में शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज का भी भाव इसी प्रकार है। सिख गुरु दा दम दम पल पल दास ही बन के रहंदा ए, ओहो कार कमावे गुरसिख जो कुछ सतगुर कहंदा ए। लख सियाणा होवे गुरसिख पर आपे नूं मूड़ गिने, लख होवे सिख दौलत वाला गुरु चरणां दी धूड़ गिने। sampuran avtar vani शब्द नंबर 78 में सतगुरु सच्चे शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज ने ये बात लिखी है और फिर इसका भावार्थ भी हमें समझाया है कि जो गुरु का भगत होता है वह हरदम हर पल दास ही बनकर रहता है, गुरु की सिखलाई पर ही चलता है। अधिक बुद्धिमान होने पर भी, अधिक धन दौलत से धनवान होने पर भी अपने आप को मतिहीन व दीनहीन ही समझता है। सतगुरु के चरणों में ही ध्यान रखते हुए हर काम बिना फल की इच्छा के निष्काम भाव से करता है और सतगुरु की कृपा से हमेशा आगे बढ़ता जाता है। पीना चाहे प्रेम रस, रखना चाहे मान, एक म्यान में दो खड़ग, देखा सुना ना कान। भाव यह है कि हम अपने को जितना छोटा मानते जाएंगे, मंजिल हमारे उतनी ही करीब आती जाएगी। इसलिए अहंकार का त्याग होने पर ही भक्ति में आनंद आ सकता है। जितना जितना अहंकार मिटता जाता है, उतनी उतनी ही शांति अनुभव होती जाती है। अपने स्वरूप का ज्ञान होने पर कर्ता का भाव अपने आप ही मिटता चला जाता है।
हानि लाभ दुख सुख से परे की बात हो जाती है। आत्मा के परम चेतन स्वरूप का भाव अंतर मन में गहरे में उतरता जाता है। उसके बाद तो स्थिति ऐसी हो जाती है जैसे कबीर दास जी कहते हैं, कबीरा खड़ा बाजार में सबकी मांगे खैर, ना काहू से दोस्ती ना काहू से वैर। कबीर जी कह रहे हैं कि मैं बाजार में खड़ा होकर सबकी खैर मांग रहा हूँ, सबकी भलाई मांग रहा हूँ, मुझे सभी प्यारे लग रहे हैं, मेरे किसी से ना मेरे को दोस्ती है ना कोई दुश्मनी है, मेरे लिए सभी बराबर हैं। तो इस तरह कहते हैं कि जब सतगुरु से ज्ञान प्राप्त हो जाता है और जब ज्ञान प्राप्त करने के बाद इंसान के मन में वो ज्ञान पूरी तरह से प्रवेश कर जाता है तो उसके मन से अहंकार निकल जाता है और पूरा जो हृदय है वो प्रेम से भर जाता है। फिर वो व्यक्ति सभी का आदर करने लग जाता है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी कहा है, सिया राम मैं सब जग जानी, करहूँ प्रणाम जोरी जुग पानी, कि मुझे सारे संसार में ये परमात्मा नजर आ रहा है, इसलिए मैं सारे संसार को ही प्रणाम करता हूँ। लेकिन ध्यान रहे, प्रेम की बड़ी अद्भुत लीला है। प्रेम न बाड़ी उपजे, प्रेम न हाट बिकाए, राजा प्रजा जेही रुचे, शीश देही ले जाए। कहते हैं कि जो ये प्रेम होता है ना तो ये खेतों में पैदा होता है और ना ही ये दुकानों पर बिकता है। राजा हो या प्रजा हो, जो शीश देता है, शीश देने का मतलब जो अपने अहंकार को ख़त्म कर देता है, अपनी मैं को मिटाकर सतगुरु के चरणों में आकर श्रद्धा भाव से पूर्ण रूप से समर्पित हो जाता है, तो उसको ये परमपिता परमात्मा मिल जाता है। ये प्यार से मिलता है, क्योंकि सतगुरु के दरबार में प्रेम ही प्रेम सिखाया जाता है। जब शुद्ध भाव से इंसान सतगुरु की शरण में आ जाता है तो सतगुरु उसको अपने चरणों से लगा लेता है। कहते हैं कि जो पारस होता है, जो लोहा होता है, वो पारस का संग करता है तो सोना बन जाता है, लेकिन सतगुरु का संग जो भी जीव करता है सतगुरु अपने समान बना देता है। आगे कहा है, आगे संत मत में कहा गया है कि यह तो यह तो घर है प्रेम का, खाला का घर नाही, शीश उतारे भूई धरे तब बैठे घर माही। दरअसल बात यह है कि प्रेम दिया नहीं जा सकता, प्रेम भले किया जा सकता है। जितना प्रेम मैं आपसे करता हूँ उतना ही प्रेम आप भी मुझसे करने लगे। भाव यह है कि आपको पानी तो दिया जा रहा है, दिया जा सकता है, लेकिन प्यास कैसे दी जाए? अगर प्यास ही नहीं है तो पानी की कोई वैल्यू ही नहीं है। अगर प्यास नहीं है तो कुएं की जगह पर भी खड़े हो तो भी पानी दिखाई नहीं पड़ेगा।
थोड़ी देर के लिए कल्पना कीजिए, आप यदि किसी मरुस्थल पर पहुंच गए हों जहां आसपास पानी का कोई जरिया ही नहीं है, सूरज तप रहा है और आपका गला प्यास से सूखा जा रहा है, आपसे बोला भी नहीं जा रहा और प्यास इतनी बढ़ गई है कि अब जीवन ही समाप्त होने को है। तो ऐसे समय में यदि कोई आए और कहे कि पानी तो मैं दूंगा लेकिन इसके बदले आपका सारा सामान ले लूँगा, तो हम जीवन भर की कमाई देकर भी पानी पीना चाहेंगे। यहाँ इस हद तक परमात्मा के लिए प्यास लगनी चाहिए कि हमने परमपिता परमात्मा को पाना है, ऐसी हमारे दिल में लगन होनी चाहिए इस परमपिता परमात्मा को पाने की, तभी ये परमात्मा मिलता है। अगर हमारे मन में लगन है, श्रद्धा है, भाव है, तो ये सत निरंकार हर समय हमारे पास है। ये सतगुरु हम पर कृपा करता है, हमें ये ब्रह्म ज्ञान दे देता है, इस परमपिता परमात्मा से मिला देता है और फिर हम हमारे जन्म मरण के बंधनों को भी काट देता है। लेकिन हमारे मन में श्रद्धा भाव तो हम जगाएं इस परमात्मा को पाने के लिए। कहते हैं कि पानी की वैल्यू तभी पता लगती है जब पानी के प्यास की तड़फ होती है। उस समय तो इंसान अपना सब कुछ दे देता है और कहता है कि मुझे पानी मिल जाए। इसी तरह इस परमपिता परमात्मा को पाने के भी हर एक जीव के अंदर ये लगन हो कि हमने इसको पाना है, जिसके लिए हमें ये मनुष्य जन्म मिला है। मनुष्य जन्म का लक्ष्य यही है, इस परमपिता परमात्मा को पाकर भक्ति करनी है। जहाँ कहीं ना कहीं कहते हैं कि कोई दिन भी ऐसा नहीं है जहाँ कहीं ना कहीं सत्संग ना हो। इस संबंध में दासी तो यही विनती करेगी कि हम अवश्य सत्संग करें और जो जो भी जानकारी प्राप्त हो उस पर चिंतन मनन भी करें। हम अगर सतगुरु के कहे अनुसार कर्म करेंगे तभी बात बनने वाली है। इसी तरह दासी एक और विचार भी इसी बात पर पढ़ रही थी कि सुनने और कहने से बात नहीं बनेगी जब तक हम प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी अपने जीवन में नहीं लाएंगे, जब तक हम व्यवहारिक रूप में आध्यात्मिकता को नहीं लाएंगे, कर्म रूप में इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे, तब तक बात बनने वाली नहीं है। जैसे जब जब रावण सीता माता का हरण करके ले जाता है तो हनुमान जी रावण को ज्ञान देते हैं कि आप सीता माता को भगवान श्री राम जी के सुपुर्द कर दो, उनकी पत्नी वापस लौटा दो। लेकिन रावण को ज्ञान भी है और वो भगवान राम जी के दर्शन भी कर रहा है, हनुमान जी का ज्ञान भी ले रहा है, लेकिन वो कर्म रूप में नहीं ढाल रहा। तो उसका फिर क्या हाल हुआ, जब उसने बात को कर्म में नहीं डाला तो उसका विनाश हो गया।
उसके कहते हैं कि कोई दिया जलाने वाला भी उसके कुल में नहीं बचा, सारे कुल का नाश हो गया, सोने की लंका भस्म हो गई, क्योंकि उसके मन में अहंकार था। उसने बात को कर्म रूप में ढाला ही नहीं अहंकार के कारण। इसी तरह दूसरा प्रसंग दासी पढ़ रही थी कि किस तरह कंस कंस के अंदर इतना अभिमान था। कंस को बताया भी गया कि जो देवकी की आठवीं संतान होगी उससे तेरी मृत्यु निश्चित है। जब आठवीं संतान भगवान श्री कृष्ण जी हुए तो कंस ने श्री कृष्ण जी को देखा भी सही और उसको ज्ञान भी था कि ज्ञान भी था और वो दर्शन भी कर रहा है कि मेरा वध हो जाएगा तो मैं अपने अहंकार को त्याग दूं, लेकिन उसने अहंकार को कंस ने नहीं त्यागा तो अंत में कंस का विनाश हो गया, कंस का वध हो गया। इसी तरह कहते हैं कि महर्षि वाल्मीकि जी कैसे उन्होंने ऋषियों मुनियों के ऋषि मुनियों के से ज्ञान भी लिया, उनके दर्शन भी किए और फिर जिस तरह उन्होंने कहा उन्हें कर्म रूप में भी ढाला तो वो आज महर्षि वाल्मीकि कहलाए, उनका नाम महर्षि वाल्मीकि पड़ा। लेकिन ये बात तभी हुई जब उन्होंने कर्म रूप में बात को डाला, व्यवहारिक आध्यात्मिकता में लाया, प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी में लाया, तभी उनकी बात बनी। कर्म करने से ही बात बनती है। संपूर्ण हरदेव वाणी में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने कहा है, ऊंची ऊंची बातें करने से बात न बनती भाई है, कर्म जो ऊंचे हो तो मिलती ऊंचाई है। जब हम कर्म रूप में बात को ढालते हैं तभी ऊंचाई मिलती है। किस तरह आज सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज भी हमें वक्त के सतगुरु हमें यही समझा रहे हैं कि हमने हमेशा दूसरों के से अच्छाई ही सीखनी है, दूसरों से हमने गुण ही ग्रहण करनी है, कभी भी किसी का पर्दा नहीं खोलना है। जो भी हम देख रहे हैं, अगर कोई बात ऐसी है कि हमने गुप्त रखनी है तो उसे हमने गुप्त ही रखना है। किसी भी महापुरुष का पर्दा नहीं खोलना, किसी की भी कमी की तरफ नहीं देखना। अगर हमने देखना है तो गुणों की तरफ ही देखना है, गुणों के ग्राहक ही हमने बनना है। परमपिता परमात्मा हर जगह है, लेकिन जो संत महात्मा होते हैं जिसको हर जगह हाजिर नाजिर देखते हैं। और संपूर्ण अवतार वाणी में भी कहा है, तैनू हाजिर नाजिर वेखे ओ ही ब्रह्म ज्ञानी है, अमर आत्मा अमर ज्योत है जिसने भी पहचानी है। कहते हैं कि वही ब्रह्म ज्ञानी है जो हर जगह इस परमपिता परमात्मा को देखता है और सतगुरु के कहे अनुसार कर्म करता है। हाँ संगत जी, दासी से विचार करते हुए कई प्रकार की गलतियां हुई होंगी, आप जी उन गलतियों को ना देखते हुए उन गलतियों को क्षमा कर देना और आगे के लिए दासी को सुमत बख्शना। दासी सबके भले के लिए सिमरन करवाएगी, सभी मिलकर सिमरन में साथ देना जी।
तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरुबचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.